हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी मूंगफली की नरम barfi. इन्हें आप व्रत में खा सकते हैं और त्यौहार पर भी आसानी से बनाकर कुछ दिन तक स्टोर भी कर सकते हैं। रेसिपी पसंद आई तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी बनाना। तो इसके लिए मैंने दो कटोरी मूंगफली ली है। तो बिल्कुल ये फ्रेश और ताज़ा मूंगफली है। आप चाहे तो मार्केट से भी ला सकती है, बट मैंने इसको घर पे ही छिलके से हटाकर निकाला है और इसमें बिल्कुल छोटे-छोटे जो मूंगफली के बीज होते हैं उनको हमें निकाल लेना है। और अब हम गैस के ऊपर कढ़ाई रखेंगे और गैस की आंच को ज़्यादा लो नहीं करने, मीडियम पे पकाना है हमें। और अब इसमें मूंगफली डालकर अच्छे से हम फ्राई कर लेते हैं। जब ये अच्छे से फ्राई हो जाती है तो ये चटकने लग जाती है, यानी इसमें से आवाज़ आने लग जाएगी और इसके छिलके भी उतरने लग जाएंगे। तो यहाँ पर हमें ये प्रोसेस करते हुए पाँच मिनट लगेंगे। अगर गैस की आंच आप फुल रखोगे तो मूंगफली बाहर से सिक जाएगी, बट अंदर से ये कच्ची रह जाएगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, पाँच मिनट के बाद मूंगफली अच्छे से छिलके उतारने लग गई हैं। तो अब इसको हम एक प्लेट में डालकर ठंडा होने के लिए रख देते हैं। तो यहाँ पर मैंने फ़ैन के नीचे दो पाँच मिनट रख दिया है। तो उसके बाद ये बिल्कुल ठंडी हो गई है। अब इसके छिलके बहुत ही आसानी से हट जाएंगे। तो यहाँ पर हम इसके छिलके को हटा देते हैं। अगर बीच में थोड़े-थोड़े छिलके रह भी जाते हैं तो कोई बात नहीं, ये चलेगा, इसमें कोई घबराने वाली बात नहीं है। एक दो पीस ऐसे हो तो चलता है। अब ये हमें लेना है मिक्सी का जार और मिक्सी के जार में हम फ्राई की हुई मूंगफली को पीस लेते हैं। तो इसको बिल्कुल एकदम महीन पाउडर नहीं बनाना, क्योंकि फिर मूंगफली अपना तेल छोड़ने लग जाएगी। इसको दरदरा पीसना है और उसके बाद हमें इसको एक छलनी से अच्छे से छन लेना है। और अब इसमें ऐड करेंगे दो चम्मच मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर से जो moongfali ki barfi बनाएंगे उसमें टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आएगा। ये बिल्कुल kaju katli जैसी लगेगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है। और अब बनाएंगे हम चाशनी। वैसे हम अलग से कोई चाशनी नहीं बनाने वाले। तो यहाँ पे हमने कढ़ाई में एक गिलास पानी डाला है और एक कटोरी हम डालेंगे चीनी। तो दो कटोरी मैंने मूंगफली ली थी, एक कटोरी चीनी डाली है। आपको अगर ज़्यादा मीठा पसंद हो तो थोड़ी चीनी और ले सकते हो आप अपने स्वाद के अनुसार। तो यहाँ पे हमें इसकी हार्ड चाशनी नहीं बनानी, बस चीनी को घुलना है यहाँ से इस तरीके से। जब तक चीनी घुले तब तक इसको पकाना है। फिर इसके दो उबाल आने देने हैं। जब दो उबाल आ जाते हैं और ये जो इसके चाशनी के जो झाग होते हैं उसको निकाल देना है हमें। और यहाँ पर चाशनी पक गई है। तो अब इसमें हम जो हमारा मूंगफली का पाउडर पीसा था तो वो हम इसमें ऐड कर देते हैं। हमें इसमें थोड़ा-थोड़ा ऐड करना है, क्योंकि इकट्ठा डालेंगे तो इसमें गुठलियाँ भी हो सकती हैं। तो एक-एक चम्मच करके धीरे-धीरे हम इसमें ऐड करेंगे और एक तरफ हम चम्मच से इसको चलाते रहेंगे।
तो ये देखिए, जब सारा हम इसमें ऐड कर देते हैं तो उसके बाद हमें चम्मच से लगातार इसको चलाते हुए पकाना है। ये देखिए फ्रेंड्स, और इसकी जो गैस है हमें मीडियम ही रखनी है, फुल नहीं करनी, क्योंकि जब फुल कर देते हैं तो ये कढ़ाई के नीचे चिपकने लग जाते हैं। तो हमें मीडियम आंच पर इसको पकाना है। करीब करीब पाँच से सात मिनट इसको लग जाते हैं पकते हुए। तो जैसे जैसे ये पकेगा वैसे वैसे ये गाढ़ा होता जाएगा और कढ़ाई पे ये चिपकेगा भी नहीं। जैसे अब इस तरीके से चिपक रहा है वैसे नहीं चिपकेगा। तो हमें इसी तरीके से चम्मच को चलाते हुए इसको पका लेना है। ये देखिए फ्रेंड्स, बस चम्मच को हमें नहीं छोड़ना। अगर चम्मच को छोड़ दिया तो गड़बड़ हो जाएगी। फिर चम्मच को इसी तरीके से चलाते रहना है। मूंगफली की barfi बनाते वक्त हमें सिर्फ यही ध्यान रखना है, चाशनी को ज़्यादा हार्ड भी नहीं करना और ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं करना। बस अगर ये ध्यान रह गया तो हमारी जो मूंगफली की barfi है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे कढ़ाई जो ये है कढ़ाई को छोड़ने लग गया है और ये गाढ़ा भी होने लग गया है। तो अब हम गैस को ऑफ कर देते हैं और इसको हम डालेंगे एक पॉलीथीन के ऊपर, क्योंकि अभी ये बहुत ज़्यादा गर्म है तो हम हाथ तो लगा नहीं सकते इसके। तो हम एक पॉलीथीन लेंगे या फिर आप बटर पेपर भी ले सकते हो। तो मैं यहाँ एक पॉलीथीन का यूज़ करूँगी। हमें बैटर को इस तरीके से पका लेना है और एक पॉलीथीन से हमें इस तरीके से इसको गूंथना है। जैसे जैसे हम इसको इस तरीके से करेंगे ना, वैसे वैसे ये और ज़्यादा हार्ड हो जाएगा और उसके बाद हम इस तरीके से एक लोई बना लेंगे। तो ये देखिए बहुत ही ज़्यादा अच्छे से लोई बन गई है। और अब हम एक बेलन लेंगे। बेलन की सहायता से हमें जिस शेप में आपको काटना है उसी तरीके से आप शेप दे सकते हो। तो मैंने यहाँ इसको गोल बेल लिया है और अब इसके ऊपर मैं डाल रही हूँ कुछ गुलाब की सूखी हुई पत्तियाँ और कुछ बादाम। और यह मैंने पहले भी डाल दिया था, वो वीडियो स्किप हो गया है क्योंकि मेरे को इसके अंदर डाले हुए फ्लेवर अच्छा लगता है तो मैंने डाल दिया था। आप चाहो तो इसके अंदर रख देते हो, नहीं आप ऊपर से भी लगा सकते हो। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, मूंगफली की जो barfi है बनकर रेडी हो गई है। I hope कि आपको रेमेडी अच्छी लगी है। अगर फ्रेंड्स अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.